सुप्रीम कोच में लेडी ओफ जस्टिस यानी न्याई की देवी की मूर्ती लगाई गई है इस मूर्ती की आंखों में पट्टी हटा दी गई है जो अब तक कानून के अंधे होने का संकेत देती थी वहीं उसके हाथ में तलवार की जगा समिधान की किताब दी गई है ये मूर्ती सुप्रीम कोच के जजों की लाइबुरेरी में लगाई गई है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इस नई मूर्ती को CGI डीवाय चंदरचूर ने ओर्डर दे कर बनवाया था इसका उदेश्य ये संदेश देना है कि देश में कानून अंधा नहीं है पुरानी मूर्ती की आँखों पर पट्टी ये दिर्शाती थी कि कानून की नजर ये सब बराबर है जबकि तलवार अथारजी और अन्याय को सज़ा देने के शक्ती का प्रतीक था हलाकि मूर्ती के दाएहात में तराजू बरकरार रखा गया है क्यूंकि ये समाज में संतुलन का प्रतीक है तराजू दर्शाता है कि कोच किसी नतीजे पर पहुंचने से पहले दोनों पक्षों के तथ्यों और तर्कू को देखते हुए और जादा सुने इस मूर्ती को ब्रिटिश शासन की विरासत को पीछे छोड़नी की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है हाली में भारत सरकार ने ब्रिटिश शासन के समय पर लागू इंडियन पीनल कोड कानून की जगा भारती नयाय सहीता कानून लागू किया था लेडी ओफ जस्टिस की मूर्ती में बदलाव करना भी इसी कड़ी के तहट उठाया कदम माना जा सकता है CGI ओफिस से जुड़े प्रमुक सूतरों ने बताया कि CGI का मानना है कि भारत को ब्रिटिश विरासत से आगे बढ़ना चाहिए सूतरों के मुताबक हैई वज़ा थी कि CGI ने लेडी ओफ जस्टिस का रूप बदलने की बात रखी उन्होंने कहा कि मूर्ती के एकात में समिधान होना चाहिए नाकी तलवार तांकि देश को ये संदेश मिले कि न्याय समिधान के अनुसार दिया जाता है तलवार हिंसा का प्रतीख है लेकिन कोट समिधानिक कानुन के अनुसार न्याय देता है